हेलो फ्रेंड वेलकम इनॉम नर्सिंगेडमी मैं इलकाटिवाल आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज हम देखेंगे प्रॉन पोजिसन के बारे में ठीक है जो कोविड के अंदर जो प्रॉनिंग कामे लिजाती है उसके बारे में अगर आप घर पे हो अगर आपको क कम अंडेड है डबू आचो के दोरह मिनिस्ट्री ओफ हेल्थ और फेमिली वेलफेर के दोरह अगर आपका एस्प्योटू लेवल है वह थोड़ा कम आ रहा है तो उसी के लिए आपको प्रॉन पोजिशन होए वह कैसे करनी है कैसे लेनी है उसके बारे में ठीक है तो इस वी क्लाइंट है वह किस पर लेटेगा पेट के बल लेटेगा जैसे इसमें आप डाइग्राम में देख सकते हो इसमें यह क्लाइंट है किस पर लेटा हुआ है अपने पेट के बल लेटा हुआ है ठीक है उल्टा लेटा हुआ वह कौन सी होती है वह होती है प्रॉन पोजिशन इसमें देखिए, जो प्रोणिंग है, ये क्या है, medically accepted position, जो प्रोणिंग है, ये एक medically accepted position, जो क्या काम करने का काम करती है, improve breathing, comfort and oxygenation, जो breathing को improve करती है, और oxygen level को बढ़ाने का काम करती है, इसमें next देखिए, it is extremely beneficial in COVID-19 patient, जो भी COVID-19 के patient है, उनके लिए बहुत ही क्या है, लाबदा बढ़ाने के लिए, oxygen के level को बढ़ाने के लिए, हम क्याल देंगे, prone position देंगे, आज कल hospital में जो भी COVID-19 patients आ रहे है, उनको कौन सी position दी जा रही है, उनको prone position दी जा रही है, ठीक है, तो ये recommended है, WSO के दोरा, जो ministry of health है, family welfare है, उसके दोरा, ठीक है, ये जरूरी है, patients के लिए, वो increase करने के लिए, और जो prone position है, इसको हम ventilator breathing position के नाम से भी जानते है, ठीक है, इसमें next देखिए, importance of prone lying, यानि जो prone lying है, उसके क्या importance है, उसके बारे में देखेंगे, prone position improves ventilation, जो prone position है, वो किसको improve करती है, ventilation को, keep allular units open and breathing easy, जो भी allular unit है, उनको क्या करके रखती है, खोल के और जो breathing है, उसमें आसानी से हो सके, ठीक है, easy breathing के लिए, prone position है, जरूरी है, next देखिए, important, proning is required only when the patient feels difficulty in breathing, तो जो भी prone position है, वो आपको कपका में लेनी है, जब SPO2 का जो level है, वो 94 से कम हो, ठीक है, important है, जब भी SPO2 का जो भी level है, अगर वो 94 से कम आ रहा है, तब आपको prone position ह वो लेनी है, और regular monitoring करनी है, किसको SPO2 को, ठीक है, SPO2 है, उसको आपको regular monitoring करनी है, इसके साथ, जो भी other sign है, जैसे temperature है, blood pressure है, और blood sugar है, उसको भी आपको क्या करना है, record करना है, ठीक है, जब भी आपको home isolation किया गया है, आपको home quarantine किया गया है, इसमें next देखिए, timely proning and maintaining good ventilation could save many lives, यह ministry of health के द्वारा बताए गई है, यानि जो कई लोगों ने, जिन्होंने prone position लिए है, तो उसके द्वारा कई जो भी जानी है, वो बचाए गई है, इसमें next देखिएंगे, position of pillow, इसमें जब एक client है, वो कौन सी position में रहेगा, prone position में है, तो उसको pillow है, वो कौन सी position में दे जब एंगे, one pillow below the neck, एक pillow वो कहाँ पर रहेगा, neck के नीचे, जैसे आप देख सकते हो, एक pillow वो neck के नीचे, one और two pillow below the chest, throw up by thigh, और जो एक से दो पिलो है, वो कहाँ से, chest से लेके अपर थाई, तक यह देख सकते हो, ठीक है, two pillow below the sins, और जो पिलो है, वो, since के नीचे, यह रहे ठीक है ये आपको pillow का use करना है position के दोरान अब इसमें हम next देखेंगे जो भी position है वो कैसे देंगे इसमें देखिए improve lung oxygen by lying in prone position तो इसमें आप candidate देखिए तो ये क्या है कौन सी position है ये prone position है ठीक है अभी मैंने बताया ये कौन सी position है ये prone position है जब भी SPO2 का level है वो 94 से कम आएगा उस condition के अंदर आपको लेनी है इसमें देखिए first point in by lying in prone position on a flat bed for 30 minutes to 2 hours ठीक है ये position आपको कम से कम 30 minutes दे लेकि 2 गंटे तक आप इसको रख सकते हो और 2 गंटे के अंदर भी मतलब इसमें manly चीज है आपका comfort अगर आप उस position में comfort हो आप उसको tolerate कर सकते हो उस condition में आप उस जो भी position है prone position है आप उसको 30 minutes से भी ज्यादा extend कर सकते हो next है इसमें next फिर position चेंज करनी है switch to line on your right side for 30 minutes to 2 hours उसके बाद में आपको जो position है वो right side में लेनी है उसके बाद में आपको ये semi-faller position के अंदर लेनी है 30 minutes के लिए ठीक है और next है जो भी position होगी वो फिर होगी switch to line on your left side ये left side line position लेनी है और उसके बाद में आपको लेनी है switch to semi proning position for 30 minutes उसके बाद में आपको sims position लेनी है जो 5 subscription है उसके according और उसके बाद में आप वापस से कौन सी position लोगे prone position ठीक है ये circle आपको क्या करना है maintain करके रखना है और इसके लिए एक important बात ये कि अगर आप ये दिखोगे कि कोई भी patient है आपको उनको prone position पे डिपेंड हो तो ये सा नहीं होना है अगर 92 से जान से जान देने वाली बात है 92 से अगर जो भी SPO2 लेवल हो नीचे आएगा तब आपको जो भी doctor है physician है उससे consult करना पड़ेगा क्योंकि उसको जो भी client है healthcare services की आप सकता पड़ेगी इसमें next देखेंगे question सावदानिया prone position देने के लिए कौन कौन सावदानिया रखनी है इसमें देखें avoid proning for an hour after meal खाने के एक गंटे तक आपको prone position आपको नहीं देनी है जब तक आप उसको tolerate कर सकते हो prone position को जब तक आप उसको easily आपको comfort में रहे के उसको same कर सकते हो उससी time तक आपको prone position लेनी है ठीक है अगर आप उसको tolerate नहीं कर सकते है आप उसमें discomfort फिल कर रहे हो तो जबर जबर नहीं है आपको यह position लेनी है इसमें next point देखिए pillow may be adjusted slightly to outer pressure area and for comfort ठीक है जो भी pressure area वहाँ पे आपको क्या है जो pillow है उनका सही से use में लेना है क्योंकि अगर आपको pillow सही से कामें नहीं लोगे तो उस area पे अगर दबाव पड़ेगा तो वहाँ पे ulcer होने के chance से वो रहते हैं इसमें आपको किसी तरह की injury source है उसको जान में रखना है ठीक इसमें next time देखेंगे avoid proning in case हो कौन से case में जो भी proning position हो avoid करना है एक तो pregnancy pregnancy की case में जो आपको prone position हो नहीं देना है deep venus thrombosis जो deep venus thrombosis है डीविटी है उस case में आपको क्या नहीं देना है आपको avoid करना है इसको prone position को major cardiac condition जो भी cardiac condition है उसके अंदर आपको prone position नहीं दानी unstable spine, femur और pelvic fracture में आपको जो भी prone position वो नहीं दानी है ठीक है इन case के अंदर आपको क्याद नहीं देनी prone position pregnancy में dvt major cardiac problem और spine और femur के fracture के अंदर ठीक है तो यह था prone position के बारे में अब मैं आपको बताता हूँ अगर आप home isolation में हो home quarantine में हो ठीक है तो आपको क्या करना चाहिए अगर आप home quarantine में हो तो आप देखिए अगर आप covid positive हो लेकिन आपके अंदर जो भी लक्षन है जो भी symptom से वो आप क्या करें आप काम रहें हेवी exercise नहीं करें जो हेवी exercise है वो ना करें उसकी जगह आप क्या करें योग योगा करें ठीक है इसके साथ में हाईजीन मेंटेन करके रखें गरम पानी पी है ठीक है मतलब गुन-गुना पानी है वो पीना चाहिए ज़्यादा गरम भी ना हो जो आपको सही लगए लेकिन ठंडे पानी से बचें पर इसमें नेट अगर आप जीश भी रूम में रहो तो उसको क्या कर रखें क्लीन और हाईजीन रखे तो इसका ये फाईदा है अगर आपको जो भी रूम है अगर वो क्लीन और हाईजीनिक रहेगा तो इसे आपको क्या मिलेगी पॉजिटिविटी मिलेगी तो ये भी ज़रूरी है अगर आप में शीविय लखसन दिख रहे हैं शीविय शिम्टम सारे हैं तो आपको जो भी health care services है उनको लेना पड़ेगा ठीक है hospital में दिखाना पड़ेगा तो यह था कुछ basic home care management के बारे में prone position के बारे में I hope आपको यह वीडियो पसंद रहा होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद रहा होगा तो इसे share ज़रूर कीजिए आपके जो भी relative है उनको बताईए prone position के बारे में बताईए ठीक है आपका जो को भी SPO2 level है उसको improve करने के लिए prone position हो जरूरी है तो फिलाल के लिए इतना ही ओम nursing academy के साथ जोड़ने के लिए आप सभी का दनेवाई